सो फ्रेंड्स, आज के इस अपडेट में स्वास्थ्य विभाग की एक और Vacancy की जानकारी को डिस्कस करेंगे। ये जो Vacancy यहाँ पे जो रिलीज़ हुई AIIMS RISHIKESH के अंतर्गत यहाँ पर रहेगी। तो सबसे पहले हम लोग इसकी ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लेते हैं। यहाँ लिखा है AIIMS RISHIKESH, तो इस पर यहाँ पे मैं एक बार क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करते से ही देखिए इसकी ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो चुकी है। AIIMS RISHIKESH में यहाँ पे STAFF NURSE के लिए Vacancy है और साथ ही साथ PHARMACIST की Vacancy भी है और भी दोस्तों इसमें अदर पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई। और ये जितनी भी पोस्ट है ऑल इंडिया लेवल पे है, आप किसी भी राज्य से किसी भी स्टेट से इनमें ऑल इंडिया कैंडिडेट्स अप्लाई कर पाएंगे। और इसके लिए इंटरव्यू आपका कंडक्ट कराया जाएगा। तो इंटरव्यू की डेट, टाइमिंग और प्लेस क्या रहेगी और इंटरव्यू में शामिल होने के लिए अभी आपको क्या करना होगा, तो ये जानकारी आप लोग यहाँ पे इस वीडियो में देखें। इस वीडियो को लास्ट तक देखना। सबसे पहले वीडियो को आपको यहाँ पे लाइक भी कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आगे की Vacancy की जानकारी की आगे आपको मिलती रहे। तो वीडियो के नीचे जाके सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लें। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने अपडेट को और बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो ये इसकी देखिए ऑफिशियल वेबसाइट है और यहाँ पे देखिए लिखा है रिक्रूटमेंट, तो आपको जो है इस पर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते से ही आपको देखिए सेकंड नंबर का जो ऑप्शन है Job का, तो यहाँ पे इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। तो देख सकते हैं आगे का पेज यहाँ पे ओपन हो चुका है और पहली नंबर पे जो है आपको Vacancy का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो डायरेक्टली इस पर मैं यहाँ पे क्लिक कर दिया हूँ और नोटिफिकेशन देखिए अपने आप डाउनलोड हो जाएगा। तो बिल्कुल आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं ये Vacancy का नोटिफिकेशन है। अ, सबसे पहले आप लोग डेट देखिए, 25 जनवरी को ये नोटिफिकेशन AIIMS RISHIKESH की ऑफिशियल वेबसाइट पे आया हुआ है। और इसमें विभाग का नाम भी देखिए, department of community and family medicine, इस डिपार्टमेंट में ये Vacancy यहाँ पे शामिल की गई। तो यहाँ पे आप लोग सबसे पहले पोस्ट देख लीजिए। सबसे पहले नंबर पे नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट है और एक ही पद इसमें यहाँ पे शामिल किया जा रहा है। लिखा है डिग्री डिप्लोमा इन GNM. तो जो भी कैंडिडेट्स डिग्री रखते हैं, डिप्लोमा रखते हैं, तो BSc nursing candidates, GNM diploma candidates, आप सब लोग इसमें अप्लाई कर दें। साथ ही साथ इसमें आपको किसी भी राज्य का, किसी भी स्टेट का नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन इसमें आपको यहाँ पे चाहिए। और यदि आपके पास आ, कुछ एक्सपीरियंस है और यहाँ पे कुछ और अदर स्किल्स हैं तो भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। और ये चारों पॉइंट यदि आपके पास नहीं भी है तो भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये डिज़ायरेबल बोला गया है, कंपलसरी नहीं है। कंपलसरी सिर्फ आपको यहाँ पे दोनों चीज़ आपके पास यहाँ पे ये वाली होनी चाहिए। इसके लिए सैलरी आपको इक्कीस हज़ार रुपये पर मंथ बेसिस पे ये वेतन आपको इसमें यहाँ पे मिलेगा। इसके बाद देखिए लिखा है सेकंड नंबर पे PHARMACIST. तो दोस्तों PHARMACIST का भी एक पोस्ट है, डिग्री डिप्लोमा इन फार्मेसी। तो डी Pharma कैंडिडेट और बी Pharma दोनों कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई करें।
और किसी भी स्टेट का किसी भी फार्मेसी काउंसिल में आपके पास यहाँ पे रजिस्ट्रेशन है, बिल्कुल आप लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। और यदि आपके पास वर्किंग एक्सपीरियंस है, कोई अदर स्किल्स हैं, आप लोग भी इसमें आवेदन करें। और ये तीन पॉइंट आपको यहाँ पे जो बने हुए हैं, ये यदि आपके पास नहीं भी है तो कोई भी बात नहीं, ये डिज़ायरेबल है, कंपलसरी नहीं बोला गया। इसमें आपको सिर्फ ये दोनों क्वालिफिकेशन होना आपका यहाँ पे ज़रूरी है। इसमें पंद्रह हज़ार रुपये आपको सैलरी मिलेगी। थर्ड नंबर पे सबसे लास्ट में यहाँ पे ड्राइवर की पोस्ट है, इसमें एक पद है, इसमें आठवीं या फिर दसवीं कक्षा पास हो और ड्राइविंग लाइसेंस इसमें आपके पास होना चाहिए हैवी व्हीकल का या फिर एंबुलेंस के अंतर्गत। पंद्रह हज़ार रुपये आपको इसमें सैलरी मिलेगी और इसमें वर्किंग एक्सपीरियंस है तो अच्छी बात है। और ड्राइवर की पोस्ट के लिए ज़्यादातर वर्किंग एक्सपीरियंस कैंडिडेट को ही इसमें शामिल किया जाता है। तो देखिए यहाँ पे आपको कुछ डेट्स के बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है कि लास्ट डेट जो है आवेदन करने की आपकी चार फरवरी दो हज़ार चौबीस। तो दोस्तों आपको यहाँ पे एक ईमेल आईडी दी गई है, तो ईमेल आईडी पे आपको अपना आवेदन भेज देना है। तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म, तो एप्लीकेशन फॉर्म जो है अभी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। डॉक्यूमेंट्स आपको सारे जितने भी आपकी मार्कशीट्स हैं, जितने भी आपके सर्टिफिकेट्स हैं, या आप लोगों को जो है आ, सारी इन्फॉर्मेशन इस ईमेल आईडी पे आपको सेंड कर देनी है। नौ चार फरवरी दो हज़ार चौबीस जो है इसकी आवेदन करने की मेल आईडी पे भेजने की आपकी आवेदन की लास्ट डेट रहेगी। फिर इसके बाद आपका इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा, तो ये इसकी डेट रहेगी नौ फरवरी, ये इंटरव्यू की डेट आपकी रहने वाली है। तो ये पूरा नोटिफिकेशन आप लोग सबसे पहले इसको यहाँ पे रीड कर लेना। और यहाँ पे देखिए ये Vacancy जो है परमानेंट नहीं है, कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे निकाली गई, कॉन्ट्रैक्ट आपका रहेगा, तो संविदा के आधार पे आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग मिलेगी। और देखिए यहाँ पे सिंगल पीडीएफ बना के आपको भेजना होगा अपने एप्लीकेशन फॉर्म का। अभी मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ फॉर्म कहाँ मिलेगा। और डॉक्यूमेंट्स, तो ये सिंगल स्कैंड पीडीएफ जो है आपको भेजना होगा ईमेल आईडी पे, जो मैंने आपको ऊपर बताई। अब मैं आपको फॉर्म भी दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे लिखा है एप्लीकेशन फॉर्म, तो एप्लीकेशन फॉर्म आप लोग यहाँ पे इसको डाउनलोड कर लेना। तो ये अभी इसका जो फॉर्म है अपने आप डाउनलोड हो जाएगा। तो इंटरनेट कनेक्टिविटी बंद थी तो उसको मैंने चालू करके उसको मैंने यहाँ पे डाउनलोड कर लिया। तो देखिए कुछ इस तरीके से ये फॉर्म का फॉर्मेट आपका यहाँ पे रहने वाला है। तो Vacancy का जो भी अपडेट था मैंने यहाँ पे कवर किया और ये Vacancy को आप चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं, इंटरव्यू में शामिल हो सकते हैं। इन्फॉर्मेशन मिली है तो वीडियो को आप लोग लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आगे की Vacancy की जानकारी भी आगे आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.